हेलो दोस्तों, हमारे YouTube channel SSC coaching classes में आपका स्वागत है। आज हम आपको बताएंगे रीजनिंग के तीन बेहतरीन प्रश्न जो आपके एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं। देखिए दोस्तों, ये तीनों प्रश्न आपके एग्जाम से संबंधित हैं, ठीक है। अगर आपको ये तीनों प्रश्न सॉल्व करना है तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना होगा। तो चलिए दोस्तों, हम चलते हैं अपने पहले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर वन देखिए दोस्तों, क्वेश्चन नंबर वन में क्या दिया है, नीचे दिए गए प्रश्न में अंतिम संख्या ज्ञात कीजिए। देखिए दोस्तों, अंतिम संख्या हमारा यहीं पर है, ठीक है, इसी को हमें ज्ञात करना है। तो चलिए दोस्तों, हम इसे ज्ञात करते हैं। तो क्या दिया है पहले क्वेश्चन में, देखिए जी I L P. तो पहले हम इसे क्या करेंगे, ठीक है, पहले इसे हम संख्या में कन्वर्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, A B A B C D में कितने अक्षर होते हैं, वो होते हैं छब्बीस, ठीक है। देखिए ए किस स्थान पड़ेगा ए, ठीक है, बी किस स्थान पड़ेगा दो, सी किस स्थान पड़ेगा तीन, डी किस स्थान पर पड़ेगा चार, ठीक है। उसी तरह जी किस स्थान पर पड़ेगा सेवन स्थान पर पड़ेगा, ठीक है, और आई नौ स्थान पर पड़ेगा और यल बारह स्थान पर पड़ेगा, ठीक है, और पी सोलह स्थान पर पड़ेगा। तो अब क्या किया हमने, पहले संख्या में कन्वर्ट कर लिया, अब इसे सॉल्व करेंगे। देखिए जी और यल, जी और एल के बीच का अंतर कितना है दो। कैसे देखिए दोस्तों, सात में दो जोड़ दिया इतना हो गया, ठीक है। उसी तरह अब क्या करेंगे, आई और एल के बीच का अंतर कितना है, देखिए आई और एल के बीच में क्या करेंगे तीन, तीन प्लस कर दिया, कैसे देखिए नौ तीन बारह हो गया, ठीक है। तो आई में क्या किया, तीन जोड़ दिया तो बारह हो गया, ठीक है। उसी तरह हम क्या करेंगे, बारह में क्या जोड़ेंगे, चार जोड़ेंगे, पहले हम दो जोड़ेंगे, दूसरे में तीन, तो तीसरे में क्या जोड़ेंगे चार, ठीक है। तो इसमें चार जोड़ देंगे तो क्या हो जाएगा, देखिए दोस्तों बारह में चार जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा सोलह, ठीक है। तो हम सोलह यानी पी, सोलह में हम क्या जोड़ेंगे कि हमारी संख्या क्या है, सोलह में हम पाँच जोड़ेंगे, क्योंकि देखिए दो तीन चार पाँच, ठीक है। तो सोलह हम पाँच जोड़ेंगे कितना आ जाएगा, इक्कीस आ जाएगा, ठीक है। इक्कीस किस स्थान पर पड़ता है, इक्कीस यू स्थान पर पड़ता है, ठीक है। तो हमारा क्वेश्चन मार्क के स्थान पर क्या भरा जाएगा, यू, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बी में दिया हुआ है यू, तो ऑप्शन नंबर बी हमारा सही हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। मैं उम्मीद करता हूँ कि ये प्रश्न बहुत ही आसानी से आपको समझ में आ गया होगा। तो चलिए दोस्तों, चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर दूसरा देखिए दोस्तों, क्वेश्चन नंबर दूसरे में क्या है, नीचे दी गई श्रृंखला में प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पर क्या भरा जाएगा। देखिए दोस्तों, हमारा यहीं पर है प्रश्नवाचक चिन्ह, ठीक है, इसी को हमें ज्ञात करना है। तो चलिए दोस्तों, हम इसे बहुत ही आसानी से ज्ञात करेंगे। तो देखिए दोस्तों, पहले क्या करेंगे, इस तरफ के क्वेश्चन होंगे, ठीक है, इस टाइप के क्वेश्चन होंगे। तो पहले हम क्या करेंगे, इसे संख्या में कन्वर्ट करेंगे, ठीक है। क्या करेंगे, संख्या में कन्वर्ट करेंगे। तो बी किस स्थान पे देखिए दो स्थान पे, ठीक है। ई किस स्थान पे होता है, पाँच स्थान पे होता है। आई किस स्थान पे होता है, नौ, ठीक है। और एन किस स्थान पे होता है, चौदह। और बचा हमारा क्वेश्चन मार्क, इसी को हमें ज्ञात करना है। देखिए ये कैसे हुआ, ए बी सी डी में छब्बीस अक्षर होते हैं ना, ठीक है। तो ए एक स्थान पर पड़ता है, बी दो स्थान पर पड़ता है, उसी तरह से, ठीक है। तो चलिए इसे हम सॉल्व करेंगे। तो देखिए इसे कैसे सॉल्व करेंगे, दो और पाँच के बीच का अंतर कितना है, तीन, यानी कि दो में क्या किया है, तीन जोड़ दिया तो पाँच हो गया, ठीक है। देखिए अब पाँच में क्या करेगा, पाँच में चार जोड़ दिया है तो कितना हो जाएगा है, नौ हो गया है, ठीक है, नौ हो गया है। उसी तरह से अब क्या करेंगे, नौ में पाँच जोड़ेंगे कितना हो जाएगा, चौदह हो जाएगा। वो कैसे देखिए, पहले हम तीन जोड़े हैं, दूसरे में चार, तीसरे में पाँच, ठीक है। अब चौथे में क्या करेंगे, छः जोड़ेंगे। चौदह में छः जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा, बीस हो जाएगा, ठीक है। क्या हो जाएगा, बीस। यानी बीस, ए बी सी डी में बीस किस स्थान पर पड़ता है, टी के स्थान पे, ठीक है। यानी कि क्वेश्चन मार्क के स्थान पे हमारा टी भरा जाएगा, ठीक है। क्या भरा जाएगा, टी। तो ऑप्शन नंबर सी में दिया हुआ है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सी हमारा सही हो जाएगा। मैं उम्मीद करता हूँ कि ये प्रश्न बहुत ही आसान से आपको समझ में आ गए होंगे। तो चलिए दोस्तों चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर।
क्वेश्चन नंबर तीसरा देखिए दोस्तों, क्वेश्चन नंबर तीसरे में क्या दिया, नीचे दी गई श्रृंखला में अंतिम संख्या क्या होगी। देखिए दोस्तों क्वेश्चन हमें यही दिया है, ठीक है, अंतिम संख्या हमें यही ज्ञात करना है। तो चलिए दोस्तों हम इसे बहुत ही आसान से सॉल्व करते हैं। तो इससे भी हम पहले क्या करेंगे, संख्या में कन्वर्ट करेंगे। देखिए पहले क्या दिया, सी दिया है और एफ दिया है, ठीक है। देखिए सी किस स्थान पर पड़ता है, तीन स्थान पर पड़ता है और एफ छः स्थान पर पड़ता है, ठीक है। फिर कामा हो गया। एफ देखिए एफ किस स्थान पर पड़ता है और डी, एफ किस स्थान पर पड़ता है, छः स्थान पर पड़ता है और डी चार स्थान पर पड़ता है, ठीक है। अब उसी तरह यस और वी, देखिए यस किस स्थान पर पड़ता है, वो पड़ता है उन्नीस स्थान पर और वी बाईस स्थान पर पड़ता है, ठीक है। किस स्थान पर, बाईस। तो चलिए इसे हम सॉल्व करेंगे। देखिए इसमें क्या किया है, सी में सी और ई, ठीक है, सी और एफ में क्या किया है, तीन जोड़ दिया है, ठीक है, इसमें तीन जोड़ दिया है तो क्या हो गया है, अगर तीन में तीन जोड़ेंगे छः हो गया है। तो अब देखिए एफ और डी में क्या किया है, छः और चार दिया है तो छः में दो माइनस कर दिया है तो ये चार हो गया है, ठीक है, छः में दो माइनस किया है। अब देखिए यस और वी, तो देखिए दोस्तों ये बाईस स्थान पर पड़ता है, ठीक है। तो इसमें देखिए उन्नीस, उन्नीस में क्या किया, उन्नीस में तीन जोड़ दिया है तो बाईस हो गया है, ठीक है, उन्नीस में तीन जोड़ दिया है तो बाईस हो गया। उसी तरह अब क्या करेंगे, हम इन तीन, इन चारों ऑप्शन में से दो घटाएंगे तो कौन सा ऑप्शन आएगा। देखिए दोस्तों बाईस और बीस के स्थान पे क्या पड़ेगा, देखिए बीस के स्थान पे टी पड़ेगा और वी के स्थान पे बाईस पड़ेगा, यानी कि ऑप्शन यही भी सही है। कैसे देखिए वी और टी, देखिए वी किस स्थान पे पड़ता है, वो पड़ता है बाईस स्थान पे और टी बीस स्थान पे, यानी कि अगर हम बाईस में से दो घटाएंगे तो क्या बचेगा, बीस, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सी हमारा सही हो जाएगा, ठीक है। मैं उम्मीद करता हूँ ये सभी प्रश्न आपको बहुत ही आसानी से समझ में आ गए होंगे। तो चलिए दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें।